नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। आगामी 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा राजस्थान के क्षेत्रों पर मौसम। आज तेरह नवंबर है। आज तेरह नवंबर को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो चुका है। भारत के उत्तरी राज्य हैं जो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, लेह लद्दाख और दिल्ली के क्षेत्र हैं। राजस्थान के उत्तर और पश्चिमी भागों पर कहीं कहीं हल्की बारिश होने की संभावना लगभग अगले छब्बीस से बहत्तर घंटों के दौरान, लेकिन बहत्तर घंटों के बाद में कुछ बारिश की गतिविधि में फिर कमी आएगी और मौसम धीरे धीरे साफ होने की संभावना है। खासकर चौदह नवंबर को देखा जाए बीकानेर और कुछ जयपुर संभाग के जिलों पर कहीं कहीं मेघ करने के साथ खंड हल्की से लगाकर मध्यम बारिश होगी। तो सबसे पहले दक्षिण पश्चिम जिलों की बात कर लेते हैं। आगामी चौबीस घंटों के दौरान कैसा रहेगा मौसम। जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही के सभी जिलों पर लगभग सौ परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। अधिकतम तापमान लगभग 28 डिग्री के आसपास रहेगा और न्यूनतम तापमान 15 डिग्री के आसपास रहेगा। यहाँ पर किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना है जो कि अगले एक सप्ताह के दौरान नहीं है, लेकिन आज कुछ मौसम में बदलाव आ सकता है। हल्की परत वाले बादलों की आवाजाही है जो कि जैसलमेर के क्षेत्र हैं, जोधपुर के पश्चिमी भाग हैं, बाड़मेर के दक्षिणी पश्चिमी भाग हैं, जो ये इलाका है, इन इलाकों पर देखा जाए तो कहीं कहीं हल्की परत वाले कसवाड़ के रूप में बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। लेकिन बाकी सभी जिलों पर ज़्यादातर भागों में तीखी धूप खिली रहेगी। कल चौदह नवंबर को कुछ हल्के परत वाले बादलों की आवाजाही जैसलमेर, जोधपुर के पश्चिमी भाग हैं, बाड़मेर के पूरी उत्तर पश्चिम भाग हैं, यहाँ पर देखा जाए तो बीच बीच में कहीं कहीं कपासी बादलों की आवाजाही भी देखने को मिलेगी। लेकिन मौसम है जो कि ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क रहने की संभावना इसी पश्चिमी विक्षोभ के कारण जोधपुर संभाग के जिलों पर किसी भी प्रकार की बारिश नहीं होगी। उदयपुर कोटा संभाग के जिलों की बात करें, यहाँ पर भी ज़्यादातर लगभग अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान मौसम साफ और शुष्क रहेगा, तीखी धूप खिली रहेगी, लेकिन तापमान में लगातार गिरावट आएगी। यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा बूंदी, बारां, झालावाड़ के सभी इलाकों पर लगभग सौ परसेंट मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इस पश्चिमी विक्षोभ के कारण किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना है, जब कोटा और उदयपुर संभाग के जिलों पर बिल्कुल ना के बराबर रहने की संभावना है। जयपुर, भरतपुर, अजमेर संभाग के जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी ज़्यादातर क्षेत्रों में अगले चौबीस घंटों तक का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क रहेगा। यहाँ पर अजमेर संभाग के जिले हैं, कुछ नागौर के भाग हैं, कुछ अजमेर के भाग हैं, यहाँ पर कुछ भागों पर कहीं कहीं आज भी देखा जाए हल्की परत वाले बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। यानी चौदह नवंबर को देखा जाए तो कुछ नागौर के भाग हैं, अजमेर के भागों पर कहीं कहीं हल्की परत वाले बादलों की आवाजाही और बीच बीच में यानी कपासी बादलों की आवाजाही भी बनी रहने की संभावना है। जो खासकर अजमेर के पश्चिमी भाग हैं, और नागौर के पश्चिमी दक्षिणी और यहाँ पर देखा जाए तो कुछ बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। बाकी सभी जिलों पर ज़्यादातर क्षेत्रों में तीखी धूप के साथ मौसम बना रहेगा। और भरतपुर संभाग के ज़िले हैं, धौलपुर के क्षेत्र हैं, भरतपुर हैं और दौसा के क्षेत्र हैं, करौली हैं, सवाई माधोपुर हैं, टोंक हैं, यहाँ पर सभी जिलों पर ज़्यादातर सौ परसेंट मौसम एक सप्ताह के दौरान शुष्क रहेगा। हालाँकि कुछ अलवर के आसपास के भाग हैं, यहाँ पर कुछ छुटपुट जगहों पर कहीं की हल्की बूंदाबांदी हो सकती हैं। बाकी क्षेत्र हैं झुंझुनू, चूरू, सीकर, यहाँ पर देखा जाए तो कल भी देखा जाए तो कुछ मौसम में बदलाव आएगा। बारिश की संभावना बहुत कम रहेगी, लेकिन छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं बूंदें गिर सकती हैं। बाकी सभी बाकी स्थानों पर देखा जाए तो कहीं कहीं बीच बीच में घने कपासी बादलों की आवाजाही है। शुरू के क्षेत्र हैं और झुंझुनू हैं, सीकर के क्षेत्र हैं, यहाँ पर देखा जाए तो चौदह नवंबर को घने कपासी बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। लेकिन आज तेरह नवंबर की बात करें तो हल्के बादलों की आवाजाही बनी रहने की संभावना है। बीकानेर की बात करें, बीकानेर संभाग की, तो यहाँ पर भी आज से मौसम में काफ़ी बदलाव आएगा और कल कहीं कहीं पर देखा जाए तो हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होगी। आज भी देखा जाए तो बीकानेर संभाग के कई जिलों पर हल्की पर्वत वाले घने बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू के पश्चिम भाग हैं और कुछ दोपहर के बाद या शाम के टाइम देखा जाए तो नागौर के पश्चिमी भागों पर भी कहीं कहीं घने हल्के पर्वत वाले बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। लेकिन कल से देखा जाए तो गंगानगर, हनुमानगढ़ के कई इलाकों पर कहीं हल्की, कहीं एक दो जगहों पर तेज़ बारिश भी होने की संभावना है। सादुल शहर के आसपास क्षेत्र हैं, आदमपुर हैं और राय सिंह नगर के आसपास क्षेत्र हैं, आदमपुर, पदमपुर के आसपास क्षेत्र हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा लगभग नाग जो गंगानगर हनुमान के लगभग संपूर्ण इलाका है, जो शहर से लगाकर खासकर पश्चिमी भाग है, गंगानगर हनुमानगढ़ के इलाके हैं। यहाँ पर देखा जाए तो कई इलाकों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होगी अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान और एक दो जगहों पर तेज़ बारिश भी होने की संभावना है। जो गंगानगर के क्षेत्र हैं, खासकर गंगानगर शहर के आसपास क्षेत्र हैं, सुजानगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं और कुछ जो राय सिंह नगर के आसपास के भागों पर ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होगी, लेकिन गंगानगर हनुमानगढ़ के शहर के इलाके हैं, यहाँ पर देखा जाए कहीं कहीं मध्यम से लगाकर एक दो जगहों पर तेज़ बारिश भी होगी। लेकिन पंद्रह नवंबर से देखा जाए लगभग राजस्थान के सभी भागों से मौसम एक बार फिर साफ होगा। लेकिन 18 नवंबर के आसपास में एक नया पश्चिमी विक्षोभ फिर से सक्रिय हो रहा है, उसका प्रभाव कैसा रहेगा राजस्थान के क्षेत्र पर मौसम, तो आने वाले वीडियो में उस पर आने वाले पश्चिमी विक्षोभ के बारे में भी आपको बता दिया जाएगा। तो ऐसा रहेगा लगभग एक सप्ताह के दौरान मौसम। जय हिंद, जय राजस्थान।